हमने पिछली वीडियोस में देखता है कि कैसे हमने पोड्स को क्रिएट करना है कमांड लाइन से और YAML फाइल से। फिर हमने देखा कि पोड्स को कैसे क्रिएट करना है रेप्लिका सेट को यूज़ करके। अब अगली कुछ वीडियो में हम देखेंगे कि पोड्स को हम कैसे क्रिएट करेंगे यूजिंग जो है Deployment ऑब्जेक्ट को यूज़ करके कैसे यूज़ करेंगे। अगर इसकी एक सिंपल डेफिनेशन देखनी है, फिर वही ये डेफिनेशन है कि आपने जब पोड्स बहुत ज़्यादा इकट्ठे ही क्रिएट करने हों तो उसके लिए हम क्या करते हैं, Deployment यूज़ कर सकते हैं। तो हमारे पास जो मेथड्स हैं, मीन पोड हम डायरेक्ट भी क्रिएट कर सकते हैं। फिर रेप्लिका सेट में अगर हम डिफाइन कर देंगे कि भी तीन पोड चाहिए तो वो तीन पोड क्रिएट कर देगा, सौ पोड चाहिए तो सौ क्रिएट कर देगा, ठीक है। अब इसी तरह ही क्या है कि हमारे पास एक Deployment ऑब्जेक्ट है जो भी क्या करता है, पोड जी क्रिएट करता है, बट बाय डिफ़ॉल्ट जो Deployment है पहले वो रेप्लिका सेट क्रिएट करता है, रेप्लिका सेट के थ्रू ही वो पोड मैनेज करता है। तो दोनों में डिफरेंस क्या है, ये भी अगर पोड क्रिएट करता है, ये भी पोड करता है। अगर हम थोड़ा सा डिफरेंस देखें तो जो इसके अंदर जो रेप्लिका सेट के अंदर प्रॉब्लम ये है कि जब हमने एप्लीकेशन को अपडेट करना है, सपोज हमारा वर्जन वन था एप्लीकेशन का, उसके बाद हमने क्या करना है, वर्जन टू लॉन्च करना है, तो उसके लिए ये रेप्लिका सेट सूटेबल नहीं है। उसके लिए हमारे पास उससे भी हायर लेवल का ऑब्जेक्ट है जो Deployment ऑब्जेक्ट है, जो क्या करता है, ये चीज़ें प्रोवाइड करता है। यूजिंग Deployment हम क्या कर सकते हैं, हैं कि हम बहुत सारी टाइप की अपडेट्स वगैरह परफॉर्म कर सकते हैं, रोलिंग अपडेट्स जिसमें कुछ pods at a time update होंगे, कैनरी करके Deployment वगैरह है, ब्लू ग्रीन Deployment है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप की हम क्या कर सकते हैं, डिप्लॉयमेंट्स वगैरह को यूज़ कर सकते हैं। तो एज सच हम लेके चल रखे हैं कि ये जो उससे भी एक हायर लेवल का ऑब्जेक्ट है, ये कब सूटेबल है, जब हमने ए, क्या है कि वर्जन्स वगैरह चेंज करने हैं। इसलिए इसका नाम भी उन्होंने क्या रखा होता है, Deployment, कि deploy कर रहे हैं। Deploy करना मीन उसको प्रॉपरली, पहले आपने एक एप्लीकेशन deploy कर दी, सपोज हमने एक वेबसाइट डेवलप या वेब एप्लीकेशन कर दी, अब जो वेब एप्लीकेशन है कंटिन्यूस उसके अंदर ऑलमोस्ट डेली लेवल पे चेंजेस होती रहती हैं कई बारी। तो ये अगर Deployment हम करेंगे तो हमें एप्लीकेशन को डाउन करने की ज़रूरत नहीं है, मीन रनिंग एप्लीकेशन को ही हम अपडेट्स वगैरह परफॉर्म कर सकते हैं। तो उसके लिए हमारा जो Deployment ऑब्जेक्ट है वो यूज़ होता है। तो फिर एक बार एक बार डेफिनेशन देख लें, पोड को हम डायरेक्ट भी कनेक्ट क्रिएट कर सकते हैं। दूसरा मेथड क्या है हमारे पास, रेप्लिका सेट को यूज़ करके। अब तीसरा मेथड आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर, That is deployment object. Deployment behind the scene क्या क्रिएट करेगा, रेप्लिका सेट ही क्रिएट करेगा, और हम रेप्लिका सेट को जानते हैं कि वो उसको क्या करेगा, पोड्स को मैनेज करेगा। तो हम एक सिंपल से एक Deployment फाइल हमने अगेन मैंने कोड प्रोवाइड कर रखा है, आपने उसको क्लोन कर लेना है। तो फाइल का नाम हमने क्या रख रखा है, पोड यूजिंग Deployment. सिंपल सी एक हम Deployment देख रहे हैं, तो फाइल का नाम फिर हमने मतलब पर्पजफुली ऐसा रखा है कि जिससे हमें पता लग जाए कि हम पोड क्रिएट करके देख रहे हैं किसको यूज़ करके, एक Deployment ऑब्जेक्ट को, और बहुत सिंपल सी एक डेफिनेशन ले रहे हैं। तो फिर देखें कि भाई एपीआई वर्जन कौन सा यूज़ कर रहे हैं, ऐप्स हर एक का आपने ध्यान रख लेना है। अगर आपको कुछ इशू आते हैं तो आप इनके Kubernetes की साइट पे जाके भी काफ़ी डिटेल में आप देख सकते हो, Kubernetes डॉट आई ओ करके आप, अ, सर्च कर सकते हो, तो उसमें पता लग जाएगा कि करंट कौन सा वर्जन है। तो कौन सा ऑब्जेक्ट अब हमने लॉन्च करना है, Deployment ऑब्जेक्ट करना है। अभी यहाँ पे क्या हो सकता है, अभी तक पहले हमने देखा था पोड था, फिर रेप्लिका सेट आ गया, अब हमारा क्या है Deployment. तो मेटा डाटा हम हमें क्लियर ही ऑलमोस्ट कि हर एक जगह हमें मतलब उसको एक अपना जो ऑब्जेक्ट है उसको एक नाम देना है। तो हम उसको पर्पजफुली हमने क्या कर दिया, वेब सर्वर माइनस डी, ताकि हमें पता लग जाए ये Deployment है, है। तो उसके बाद हमने स्पेसिफिकेशन, स्पेसिफिकेशन में फिर हम सिलेक्टर स्पेसिफाई कर रहे हैं, हम फिर सिंपल टाइप का सिलेक्टर यूज़ कर रहे हैं कि भाई वो वाले पोड लॉन्च कर देना, ठीक है जी, जिनकी जो लेबल क्या हो, apps equal to nginx हो। और रेप्लिका कितने चाहिए हमें, तीन चाहिए। अब ये टेम्पलेट होता है कि आपका अगेन पोड की डेफिनेशन, हमने टेम्पलेट में यहाँ कहा कि जो पोड क्रिएट करना है उसको लेबल क्या दे देना। इसलिए ध्यान रखना जिस पोड्स की हम मल्टीपल कॉपी चाहते हैं Deployment के थ्रू, उसका लेबल और सिलेक्टर दोनों सेम होने चाहिए, इसलिए हमने यहाँ पे लेबल ये दे रखा है, तो वही हमने सिलेक्टर भी। अगर यहाँ पे हम सपोज सिलेक्टर लिख देते nginx वन, तो उसको मिलना ही नहीं था, उसने कोई पोड फिर, अ, लॉन्च ही नहीं करना था, तीन कॉपी क्या उसने सिंगल भी नहीं करनी थी। तो इसलिए ये और ये आप देखोगे कि मैचिंग है। उसके बाद हमने पोड की स्पेसिफिकेशंस क्या हैं कि भाई क्या उसका बिहेवियर होना चाहिए। बिहेवियर क्या है कि उसको एक नाम देना है हमने, Container जो अंदर रन कर रहा होगा, Container का वेब हमने नाम रख दिया है, इमेज हम एक स्पेसिफिक nginx का वर्जन यूज़ कर रहे हैं, और पोर्ट भी उसका कौन सा ओपन कर रहे हैं। तो ये अब देखोगे कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं है रेप्लिका सेट और डेफिनेशन की, पर हम जब एक update strategy डिस्कस करेंगे तब हम देखेंगे बहुत बड़ी एक फाइल होगी हमारे पास Deployment में, इसमें बहुत सारे ऑप्शंस को हम देखने की कोशिश करेंगे। तो ये हमारी पहले ही आपने क्लोन कर रखी है।
तो उसके बाद हम क्या है कि कुछ कमांड्स देखेंगे, कैट से हम देख लेंगे कि भाई फाइल ठीक है जैसे हमने यहाँ पे है वैसे ही है, कुछ गड़बड़ तो नहीं है। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, क्रिएट करेंगे। हम यहाँ पे क्रिएट के बजाय अप्लाई को यूज़ करेंगे। kubectl वो ज़्यादा आजकल प्रेफरेंस है, kubectl क्रिएट भी आप यूज़ कर सकते हो पर हम उसको अप्लाई को यूज़ करें, माइनस एफ फाइल का नाम। इससे क्या हो जाएगा, Deployment तैयार हो जाएगी। उसको चेक कर लेंगे kubectl गेट Deployment, इतना लिखने से भी आपको Deployment आ जाती, पर हो सकता है कई बार आपने पाँच दस डिप्लॉयमेंट्स कर रखी हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा आउटपुट आएगी। तो हम क्या कर देंगे, kubectl get deployment slash web server, ताकि हमें सिर्फ क्या करे, एक ही Deployment जो वेब सर्वर डी हमने मतलब लॉन्च की है, कहाँ से पता लगेगा वेब सर्वर डी है, क्योंकि हमने नाम उसका ये रखा है। तो वो वाली हमें तो ये दिखाएगा कि आपके पास अभी तीन पोड्स हैं, तीन में से तीनों रेडी हैं। फिर हम चेक करना चाहते हैं भी रेप्लिका सेट वाकई उसने क्रिएट किया है कि नहीं क्रिएट किया, तो किस कमांड से देखेंगे, kubectl get R C R S से हमें क्या पता चलेगा, रेप्लिका सेट। ध्यान रखना रेप्लिका सेट से पहले एक रेप्लिका रेप्लिकेशन कंट्रोलर होता था, देख लेते हैं कहीं वो तो नहीं हो रहा। आजकल हम इसको यूज़ नहीं करते हैं। kubectl गेट आर सी ये आपको रेप्लिकेशन कंट्रोलर के बारे में इंफॉर्मेशन देगा, पर क्योंकि आजकल जब हम Deployment क्रिएट करते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट वो आर एस ही क्रिएट करता है, तो यहाँ पे कोई आउटपुट हमें नज़र नहीं आएगी। ये पहले एक ऑब्जेक्ट होता था जो यूज़ होता था पोड को मैनेज करने के लिए, और फिर हम देखेंगे कि भाई पोड कितने हमें नज़र आ रहे हैं और उसके क्या एड्रेसेस वगैरह हैं और वो रेडी हैं कि नहीं रेडी ट्रैफिक रिसीव। अभी भी हम ट्रैफिक नहीं भेजेंगे, वो हम एक सर्विसेज को जब डिस्कस करेंगे तो उससे क्लियर हो जाएगा आप। तो जैसे ही हम ये करेंगे तो क्या होगा हमारे पास, Deployment जो हमने स्पेसिफाई की हुई है वेब सर्वर डी, सिलेक्टर कौन सा चूज़ करेगा वो बोला। जैसे ही हम ये Deployment करेंगे तो वो क्या करेगा, एक रेप्लिका सेट बना देगा, अपने आप एक रैंडम स्ट्रिंग दे देगा रेप्लिका सेट को। और ठीक है, रेप्लिका सेट में हम क्या कहेंगे कितने पोर्ट्स हैं, डेफिनेशन के हिसाब से वो एक रेप्लिका सेट क्रिएट कर देगा। रेप्लिका सेट को एक इंस्ट्रक्शन हो गई कि भैया आपने तीन रेप्लिका क्रिएट करने हैं, तो वो तीन रेप्लिकाज आपके मतलब तीन पोर्ट्स आपके तैयार हो जाएंगे। और ध्यान रखना जो नाम होगा, अब Deployment का नाम वेब सर्वर डी था तो कुछ और ऐड हो जाएगा रेप्लिका सेट ऑटोमेटिकली, और जब पोर्ट क्रिएट होंगे अब बहुत बड़ा नाम होगा। तो ये हम देखेंगे प्रॉपरली करके कि ये है।
ठीक है, फिर बाद में हम देखेंगे अगली वीडियोस में कि भी इसको हमने कैसे रेप्लिकास को बढ़ाने के कौन कौन से तरीके हैं, कैसे वगैरह बढ़ा सकते हैं। तो ये हमारा Deployment ऑब्जेक्ट है जिसको हम क्रिएट करने वाले हैं। फिर ये वाली हमारी डेफिनेशन के हिसाब से, तो अब हम इसकी क्या करते हैं, डेमो देखते हैं। तो ये डायग्रामेटिकली हमने रिप्रेजेंट कर दिया ताकि आपके दिमाग में बैठ जाए, विजुलाइज मत ये क्या आपको हो जाए। और प्लीज़ आपको अगर ये वीडियो पसंद है तो आप प्लीज़ लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें, क्योंकि फिर मैं कह रहा हूँ कि ये वीडियोस बनाना काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है और मैं पूरी एफर्ट्स लगा रहा हूँ। कोई भी अपनी नॉलेज अपने पास नहीं रखना चाहता हूँ। हम और बहुत सारी वीडियोस इस टॉपिक्स पे बनाने वाले हैं और Kubernetes एक अब इंडस्ट्री का स्टैंडर्ड है प्रॉपरली, इसके अंदर अगर नॉलेज है तो आपके कैरियर के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो मेरे को काफ़ी एफर्ट्स लग रहे हैं इसको बनाने में, तो प्लीज़ आप वीडियोस को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, इससे मोटिवेशन मिलती है।